हेलो दोस्तों, नमस्कार। EDU SESSION में आपका स्वागत है। आज हम लोग हिंदी के अंतर्गत मुहावरे का अध्ययन करेंगे, जिसमें कुछ बहुविकल्पी प्रश्न हैं। तो चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो शुरू करते हैं।
तो देखते हैं अपने टॉपिक को। यहाँ पर जो अपना सबसे पहला मुहावरा है वो है आग बबूला होना का क्या अर्थ है। तो इसके चार ऑप्शन दिए हैं। नंबर ए है जलना, नंबर बी है क्रोधित होना, नंबर सी है धोखा देना, नंबर डी है मार डालना। तो जो इसका सही आंसर है वो है बी नंबर, क्रोधित होना। नेक्स्ट देखते हैं, अंधे की लकड़ी होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो अंधे की लकड़ी होना मुहावरे का सही अर्थ, इसके चार ऑप्शन दिए हैं। नंबर ए है मूर्ख होना, नंबर बी है छड़ी होना, नंबर सी है एकमात्र सहारा, नंबर डी है कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी नंबर, एकमात्र सहारा। नेक्स्ट देखते हैं, अंगूठे पर रखना का अर्थ क्या है? तो अंगूठे पर रखना का अर्थ क्या है, इसके मुहावरे के चार ऑप्शन दिए हैं। नंबर ए है परवाह ना करना, नंबर बी है परवाह करना, नंबर सी है चिंता करना, नंबर डी है गिनती करना। तो इसका जो सही आंसर है वो है परवाह ना करना। नंबर ए ऑप्शन इसका सही है, परवाह ना करना। आगे देखते हैं मुहावरा, आँखों का तारा होना। तो इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो इसके चार ऑप्शन दिए हैं। नंबर ए है दुश्मन होना, नंबर बी है मित्र होना, नंबर सी है प्रिय होना, नंबर डी है मित्र नहीं होना। तो इसका जो सही आंसर है वो है नंबर सी, प्रिय होना। नेक्स्ट देखते हैं आगे मुहावरे, कपटी मित्र किस मुहावरे का अर्थ है? मतलब कि जो कपटी मित्र है उनमें से ये दिया गया मुहावरे किसका अर्थ है? नंबर ए है काठ का उल्लू होना, नंबर बी अक्ल का दुश्मन, नंबर सी है आस्तीन का सांप, इनमें से कोई नहीं। तो जो कपटी मित्र है वो किस मुहावरे के लिए यूज होता है, तो ये आंसर बताना है। तो इसका जो है वो सी ऑप्शन सही है, आस्तीन का सांप। जो आस्तीन का सांप होता है उसी को कहते हैं कपटी मित्र। नेक्स्ट देखते हैं आगे, धमकाना किस मुहावरे का अर्थ है? तो धमकाना, इसके चार ऑप्शन दिए हैं, आग बबूला होना, आंखें दिखाना, आंखें बिछाना, आड़े हाथों लेना। तो इसका जो सही आंसर है वो है आंसर बी, इसका सही है आंखें दिखाना। आगे देखते हैं, ईद का चांद होने का अर्थ क्या है? तो चार ऑप्शन दिए हैं, नंबर ए है सुंदर होना, नंबर बी है शालीन होना, नंबर सी है विनम्र होना और नंबर डी है कम दिखाई देना। तो इसका जो सही आंसर है वो है डी नंबर, कम दिखाई देना। नेक्स्ट मुहावरा देखते हैं, आसमान टूट पड़ने का क्या अर्थ है? तो आसमान टूट पड़ने का क्या अर्थ है, इस मुहावरे के चार ऑप्शन दिए हैं। नंबर ए है लॉटरी लगना, नंबर बी है मुसीबत आना, नंबर सी है क्रोध आना और नंबर डी है इसका ध्वस्त हो जाना। तो इसका जो सही आंसर है वो है डी नंबर, ध्वस्त हो जाना। नेक्स्ट देखते हैं आगे, ऊंट के मुंह में जीरा का क्या अर्थ है? तो इसके चार ऑप्शन दिए हैं, लंबा होना, कम देना, नंबर सी है अधिक खाने वाले को कम खुराक, नंबर डी है कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी, अधिक खाने वाले को कम खुराक। नेक्स्ट देखते हैं, उड़ती चिड़िया के पंख गिनना का सही अर्थ क्या है? तो इसके चार ऑप्शन दिए हैं। नंबर ए है होशियार होना, नंबर बी है अनुभव होना, नंबर सी है मतलबी होना और नंबर डी है इसका मूर्ख होना। तो इसका जो सही आंसर है वो है नंबर ए, होशियार होना। नेक्स्ट देखते हैं मुहावरा आगे। कान का कच्चा होना मुहावरे का सही अर्थ बताइए। तो नंबर ए है निरक्षर होना, नंबर बी है बहरा होना, नंबर सी है सुनी बात पर तुरंत यकीन कर लेना और नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो इस मुहावरे का सही अर्थ होता है सुनी बात पर तुरंत यकीन कर लेना, यानी कि कान का कच्चा होना। नेक्स्ट देखते हैं, कान काटना मुहावरे का अर्थ इनमें से क्या है? तो चार ऑप्शन दिए हैं, कटखना होना, चतुर होना, मूर्ख होना, विनम्र होना। तो इसका जो सही आंसर है वो है नंबर बी, चतुर होना। नेक्स्ट देखते हैं आगे, कान खड़े होना का अर्थ क्या है? तो मुहावरा है कान खड़े होना, इसका सही अर्थ क्या है? तो चार ऑप्शन दिए हैं। नंबर ए है सतर्क हो जाना, नंबर बी है अनुभवी होना, नंबर सी है मूर्ख बनना, नंबर डी है कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है नंबर ए, सतर्क हो जाना। नेक्स्ट देखते हैं आगे, मूर्ख के लिए कौन सा मुहावरा प्रयुक्त नहीं होता है? तो यहाँ पे नहीं होता है पूछा गया है। तो काठ का उल्लू नंबर ए, नंबर बी है अक्ल का दुश्मन, नंबर सी है औंधी खोपड़ी का, नंबर डी है आँखों का तारा। तो यहाँ पे पूछा गया है कि मूर्ख के लिए कौन सा मुहावरा प्रयुक्त नहीं होता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है नंबर डी, आँख, आँखों का तारा। तो देखते हैं नेक्स्ट, तो नेक्स्ट है काला अक्षर भैंस बराबर का अर्थ है। तो इसके चार ऑप्शन दिए हैं, पढ़ा लिखा होना, मूर्ख बनना, निरक्षर होना, बुद्धिमान होना। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी नंबर, निरक्षर होना। नेक्स्ट देखते हैं आगे, इनमें से किस मुहावरे का अर्थ क्रोध से जुड़ा नहीं है? तो देखते हैं, नंबर ए है खून खौलना, नंबर बी है आंखें लाल पीली करना, नंबर सी है आग बबूला होना और नंबर डी है नाक रगड़ना। तो इसका जो सही और आंसर है वो है नंबर डी, नाक रगड़ना इसका सही आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, कीचड़ उछालना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो कीचड़ उछालना मुहावरे का जो सही अर्थ है तो इसके चार ऑप्शन दिए हैं। नंबर एक बदनाम करना, नंबर बी है गंदा करना, नंबर सी है सहायता करना और नंबर डी है पोल खोलना। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए, बदनाम करना। नेक्स्ट देखते हैं आगे, गाल बजाना का सही अर्थ क्या है? तो इसके चार ऑप्शन दिए हैं। नंबर ए है बकवास करना, नंबर बी है डींग हाँकना, नंबर सी है गाली देना और नंबर डी है हंसना। तो इसका जो सही आंसर है वो है इसका बी, डींग हाँकना इसका सही आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, चांद का टुकड़ा होना का सही अर्थ इनमें से क्या है? तो चार ऑप्शन दिए हैं, पत्थर दिल होना, शीतल होना, सुंदर होना, कुरूप होना। तो इसका जो सही आंसर है वो है इसका सुंदर होना। नेक्स्ट देखते हैं आगे, घी के दिए जलाना मुहावरा किस अर्थ में प्रयुक्त होता है? तो घी के दिए जलाना मुहावरा किस अर्थ में प्रयुक्त होता है? चार ऑप्शन दिए हैं, समृद्ध होना, प्रसन्नता व्यक्त करना, दुखी होना, भयभीत होना। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी नंबर, प्रसन्नता व्यक्त करना। नेक्स्ट देखते हैं आगे, घुटने टेकना मुहावरा का अर्थ क्या है? तो इसके चार ऑप्शन हैं। ए भाग जाना, बी हार मान लेना, सी विजयी होना और नंबर डी है दुखी होना। तो इसका जो सही आंसर है वो आंसर है बी नंबर, हार मान लेना। नेक्स्ट है आगे, चिकना घड़ा होना का तात्पर्य क्या है? तो चिकना घड़ा होना का तात्पर्य क्या है? चार ऑप्शन है, चिकना होना, समृद्ध होना, निर्लज्ज होना, भयहीन होना। तो इसका जो सही आंसर है वो है सी नंबर, निर्लज्ज होना। नेक्स्ट देखते हैं, छाती पर सांप लोटना मुहावरा किस अर्थ में आता है? तो इसके ऑप्शन देखेंगे। नंबर ए है क्रुद्ध होना, ईर्ष्या करना, संकट में पड़ना, भयभीत होना। तो इसका जो सही आंसर है वो है नंबर बी, ईर्ष्या करना। नेक्स्ट देखते हैं मुहावरा, छठी का दूध याद आना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो ए नंबर है अत्यधिक कष्टप्रद होना, बी है दुखी होना, नंबर सी है प्राण संकट में होना और डी है इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए नंबर, अत्यधिक कष्टप्रद होना। नेक्स्ट देखते हैं, छू मंतर हो जाना का अर्थ क्या है? तो छू मंतर हो जाने के अर्थ क्या है? नंबर ए है सम्मोहित होना, नंबर बी है गायब होना, नंबर सी है लाभ होना और नंबर डी है मंत्रविद्ध होना। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी नंबर, गायब हो जाना। नेक्स्ट देखते हैं, डोरे डालना का अर्थ क्या है? तो ये नंबर ए है प्रेम में फंसाना, नंबर बी है दुखी करना, नंबर सी है बांधना, नंबर डी है फंदे में डालना। तो इसका जो सही आंसर है वो है ए नंबर, प्रेम में फंसाना। नेक्स्ट है तलवार की धार पर चलना। तो मुहावरा किस अर्थ में आता है? नंबर ए है नुकीला होना, नंबर बी है कठिन कार्य करना, नंबर सी है ईर्ष्या करना और नंबर डी है पराजित करना। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी नंबर, कठिन कार्य करना।
तो ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक अवश्य करें और अपने सभी दोस्तों तक शेयर करें। धन्यवाद।